Hello friends, आप mukesh goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो SEPT 2020 में आपका ENVIRONMENTAL SCIENCE का जो पेपर हुआ था, उनमें जो क्वेश्चंस आए थे उनका सॉल्यूशन कर रहे हैं। हमने एक वीडियो में, पिछली वीडियो में 1 से लेके 25 क्वेश्चंस तक सॉल्व करे थे। आज 26 से लेके 50 क्वेश्चंस तक करेंगे। ऐसे सारे क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। तो बड़े अच्छे से इन क्वेश्चंस को सुनना है, क्योंकि यहाँ से कंसेप्ट क्लियर होते हैं और आगे कैसा, किस लेवल का पेपर आजकल आ रहा है तो आपको आइडिया लगता है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि हर एक क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखना है, ठीक है। चित्त को रिलैक्स करके मन की शांति से। तो इससे पहले आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि UGC NET का जो PAPER 1 है, जो कंपलसरी पेपर है, उसकी रजिस्ट्रेशन ओपन है। अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अगर PAPER 2 किसी का ENVIRONMENTAL SCIENCE है, कोड नंबर 89, अगर उसमें भी कोई रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है तो करवा सकता है, उसके भी रजिस्ट्रेशन ओपन है। चलो हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। 25 क्वेश्चन हम पहले वाले वीडियो में कर चुके हैं, आप उनको अच्छे से देख लेना अगर नहीं देखा हो तो, ठीक है। तो 26 नंबर क्वेश्चन कहता है consider the following statement regarding skewness. तो इसका मतलब ये सीधी सी बात है, जो ये आपका क्वेश्चन है ये आपका स्टैटिस्टिक्स से लिया हुआ क्वेश्चन है, स्टैट से क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके बारे में पूछा है कि स्क्यूनेस के बारे में क्या-क्या बात ठीक है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, कुछ नोट लगा के मैंने समझा भी दिया है और अच्छे से समझना, उनको नोट भी कर लेना। क्या है, for a positively skewed distribution, positively skewed, अगर राइट साइड स्क्यू होता है तो उसको बोलते हैं पॉजिटिवली स्क्यूड, और अगर लेफ्ट साइड स्क्यू होता है तो उसको बोलते हैं नेगेटिवली स्क्यूड। ध्यान रखना, इनको मैं डायग्राम से आपको दिखा भी दूंगा। ये कह रहा है for a positively skewed distribution the value of mean is the greatest among the mean, median and mode. ये बात बिल्कुल ठीक है, ठीक है। ये अगर किसी को टॉपिक क्लियर है तो उसको समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे से। चलो इसका लाइन का एक डायग्राम देखते हैं, ठीक है, एक ग्राफ देखते हैं क्या कह रहा है। ये कह रहा है जब कोई भी स्क्यू पॉजिटिवली स्क्यू डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो उसमें मीन की वैल्यू वो ज़्यादा होती है या सबसे ज़्यादा होती है। मीन, मीडियन और मोड में सबसे ज़्यादा वैल्यू होती है मीन की, ये ये कह रहा है। ये बात तो ठीक है। चलो हम इसको डायग्राम से देखते हैं, एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से देखते हैं। ये है पॉजिटिवली स्क्यूनेस और ये है नेगेटिवली स्क्यूनेस, ध्यान रखना इन दोनों से इक्वेशन आया हुआ है ऊपर, ठीक है। तो पॉजिटिवली स्क्यूनेस किसको कहेंगे, जब राइट साइड स्क्यू हो जाए, जैसे ये राइट साइड स्क्यू हुआ है, ठीक है। तो याद रखना सबसे हाईएस्ट पे हमेशा मोड होता है, सबसे हाईएस्ट पे क्या होता है, हमेशा मोड होता है, देखो, ठीक है। और मोड और मीन के बीच में मीडियन होता है, देखो, ठीक है, है कि नहीं है। और इधर होता है मीन। अगर पॉजिटिवली स्क्यूड हो गया तो इसका मतलब मीन इधर चला गया, मीन पॉजिटिवली स्क्यूड चला गया, तो पॉजिटिवली स्क्यूड का मतलब होता है राइट स्क्यूड हो जाना मीन का इधर, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी है, देखो मीन की वैल्यू यहाँ, यहाँ देखते हैं वैल्यू एक्स एक्सिस पे, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू, और ये इसकी वैल्यू और ये इसकी वैल्यू, तो सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी है यहाँ पे, मीन की है कि नहीं? अगर यहाँ जीरो से स्टार्ट करें तो सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी है, मीन की है, ठीक है। उसके बाद किसकी है, मीडियन की है, उसके बाद मोड की है, यही बात होगी। तो जो पॉजिटिवली स्क्यू होता है उसमें मोड, मीडियन और मीन में सबसे ज़्यादा वैल्यू मीन की होती है, ये बात ठीक हो गई, समझ में आ गई ये बात, ठीक है। अभी इस, ये तो पहला स्टेटमेंट ठीक हो गया। दूसरे स्टेटमेंट में नेगेटिवली स्क्यूड के लिए दिया हुआ है, चलो वो दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं, क्या दिया हुआ है, दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं पहले। दूसरे स्टेटमेंट में दिया हुआ है for a negatively skewed distribution the median is greater than the mean. ये कह रहा है अगर नेगेटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन है तो मीडियन है वो ज़्यादा है मीन की बजाय। चलो देख लेते हैं नेगेटिवली स्क्यूड में क्या होगा, इस तरह स्क्यू हो जाएगा, लेफ्ट स्क्यूड को नेगेटिव कहते हैं, तो देखो लेफ्ट स्क्यूड, तो यहाँ पे हो गया मीन, तो यहाँ से यहाँ मीन है, ठीक है, यहाँ पे मीडियन है और यहाँ पे मोड है, तो जीरो से स्टार्ट करेंगे तो मीन की वैल्यू सबसे कम हो गई, उससे ज़्यादा मीडियन की और उससे ज़्यादा मोड की। तो इसमें देखो सेकंड स्टेट में, स्टेटमेंट में यही कह रहा है कि जब नेगेटिवली स्क्यूनेस होता है तो मीडियन की वैल्यू मीन से ज़्यादा होती है, तो सही बात है, मीडियन की वैल्यू इतनी है यहाँ पे है और मीन की वैल्यू यहाँ है, एक्स एक्सिस पे देखेंगे तो, तो ये भी स्टेटमेंट ठीक है। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार कोई ना कोई एग्जाम में जहाँ पे स्टेटिस्टिक्स आता है वहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है और नेट भी बहुत अच्छे से क्वेश्चन पूछता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा ना, चित्त को रिलैक्स करके सुना है, कोई टेंशन तो नहीं है, चलो वेरी गुड, ठीक है ना। तो अपन इसको देख लेते हैं, इसका आंसर क्या चला गया, पहले दो तो दोनों स्टेटमेंट ठीक हो गए, ठीक है। और इस क्वेश्चंस की जो पीडीएफ फाइल है वो मैं टेलीग्राम लिंक पे डाल दूंगा, ठीक है, पीडीएफ फाइल और टेलीग्राम पे डाल दूंगा और उसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहां से जाके आप टेलीग्राम पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों ठीक हो गया। अब तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है जो Karl Pearson coefficient of skewness होता है वो always lie between the limit of plus one और माइनस वन। नहीं नहीं, ये गलत है, प्लस थ्री और माइनस थ्री के बीच लाई करता है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। Bowley's coefficient of skewness always lie between the limit plus और माइनस वन, ये ठीक है, तो ए ठीक है, बी ठीक, ये याद रखना है, ये क्या है, अगर याद नहीं रखोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा और याद रखोगे तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। ए बी और D is the right answer. तो चलो ऑप्शन देखते हैं, ए बी और डी, ए बी और D is the right answer, ठीक है, समझ में आ गया, चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 है और इस 27 क्वेश्चन को अच्छे से सुनना, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एक बार सिविल सर्विसेज में भी पूछा है। क्या क्वेश्चन है? Increasing the productivity of forest to meet essential need is one of the major objective of the national forest policy 1988। जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी 1988 में, उसका जो मेजर ऑब्जेक्टिव था वो क्या था? Increasing the productivity of forest, forest की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, ठीक है ना, जिससे हमारी जो एसेंशियल नीड है वो पूरी हो सके। ये एक मुख्य एम था फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 का। ये बात बिल्कुल ठीक है, यही एम होगा, क्योंकि ये पॉजिटिव बात है। वैसे भी आपने अगर नहीं पढ़ी हो तो भी ये बात तो होएगी ना, जब पॉलिसी बना रही है तो प्रोडक्टिविटी तो बढ़ानी है फॉरेस्ट की, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सेकंड में क्या कह रहा है, according to, to the national forest policy 1988, no, ये देखना, no forest based enterprises should provide employment to local people and any priority basis. यहाँ पे एक बात है, ये स्टेटमेंट गलत हो गया, क्योंकि जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी 1988 में, उसमें ये बोला गया था कि आप जो लोकल पीपल है उनको प्रायोरिटी बेस पे एम्प्लॉयमेंट प्रदान करवाओगे। ये बात कही गई थी कि जो लोकल पीपल है उनको आप प्रायोरिटी बेस पे क्या करवाओगे, उनको एम्प्लॉयमेंट देनी है, और इसमें कहते हैं नहीं, ठीक है ना, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। बात समझ रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यही सेकंड स्टेटमेंट से एक बार सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन प्री में पूछा जा चुका है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, या नो नहीं होता तो सही हो जाता, ठीक है। तो स्टेटमेंट एक ठीक है और स्टेटमेंट दो गलत है, तो statement one is correct but statement two is false, तो राइट आंसर इज थ्री। बात समझ में आ गई, चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 28 नंबर क्वेश्चन कहता है, a rock composed entirely to catalyst is said to be, ठीक है, सॉरी इंटायरली क्रिस्टल्स, कैटालिस्ट नहीं क्रिस्टल्स, वो केमिस्ट्री आ जाएगी, ठीक है ना। क्रिस्टल्स इंटायरली किससे है, क्रिस्टल से, तो क्या होगा, इंटायरली क्रिस्टल से है तो क्या होगा, होलो क्रिस्टलाइन। इंटायरली क्रिस्टल्स हैं तो होलो क्रिस्टलाइन हो जाएगा, ये तो बहुत ही बेसिक बात है। थर्ड नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा शानदार क्वेश्चन है, ये कह रहा है provision of extend producer responsibility, इसको शॉर्ट में ईपीआर लिखते हैं, ऑफ प्रोड्यूसर, यानी कि provision of extended production, producers responsibility of producer, importer and brand owner for collecting back the waste generated by their product has been in the. ये क्वेश्चन क्या है, ये जो ईपीआर है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कोई भी, आ, कोई भी कंपनी है या कोई भी ओनर है जो आ, किसी चीज़ का प्रोडक्शन करता है तो उससे वेस्ट तो जनरेट होगा कि नहीं होगा, होगा वेस्ट जनरेट, मार्केट में जाने के बाद भी वेस्ट जनरेट होगा। तो उसमें ये बोला गया है ईपीआर के तहत कि जो प्रोड्यूसर है, जो इंपोर्टर है, जो ब्रांड ओनर है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कम से कम वेस्ट को जनरेट करें। ये है ईपीआर, ठीक है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है ना। इसको बोला गया है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो को उत्पादन कर रहा है ना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वेस्ट कम से कम जनरेट हो। तो वो किस किस में शामिल कर लिया गया है या किस किस रूल में शामिल कर लिया गया है, तो याद रखना सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2010 में शामिल कर ली गई है ईपीआर वाली बात। Construction and demolition waste management rule 2006 में भी शामिल कर ली गई है।
प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 में शामिल कर ली गई है, ठीक है, ये तो पक्का है, ध्यान रखना। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल, ये तो मेनली यही तो था, इसके लिए तो बात थी, ये तो ये भी शामिल कर लिया गया। बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2006 में अभी तक इसका कंसेप्ट डेवलप नहीं हुआ है, तो ए बी सी और D is the right answer, ठीक है, मेरी बात समझ गए, ए बी सी और D is the right answer. ये हो गया अपना ये क्वेश्चन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अच्छे क्वेश्चन है, प्लीज ध्यान रखना, नोट कर लेना, रिपीट भी हो सकते हैं, आगे काम भी आ सकते हैं। मैच करना है और ये जो क्वेश्चन है आपको पता है, ये इकोसिस्टम वाली बात इससे क्वेश्चन है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, प्रोड्यूसर और कंज्यूमर की जहाँ बात करते हैं वहाँ ये क्वेश्चन है। तो इसमें ये पूछा है यहाँ पे कौन सा कंपोनेंट, ये इधर कंपोनेंट दिए गए हैं इकोनॉमिक्स इकोसिस्टम स्ट्रक्चर के, और इधर ऑर्गेनिजम्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अर्थवॉर्म क्या होते हैं, आप बताओ। तो आपको सबको पता है अर्थवॉर्म डेट्रीवोर होते हैं, यानी कि जो डेड ऑर्गेनिक चीज़ों पे सर्वाइव करते हैं, ठीक है ना। तो ए का तो फोर आ गया, ये तो आपको पता है बहुत अच्छे से, एमएससी में बहुत अच्छे से पढ़ते हो। ए का फोर आ गया, तो ए के फोर में या तो ऑप्शन वन जाएगा या ऑप्शन फोर जाएगा। ये ऑप्शन तो कट गया क्योंकि ये फोर, ये एलिमिनेशन मेथड होता है। ऐसे ही आप थोड़ा क्वेश्चन किया करो जिससे आपका गलती होने के चांसेस कम हो जाते हैं, मेरी बात समझ रहे हो, और टाइम भी सेविंग हो जाता है। कई बार एक ऑप्शन मिलने से ही बात बन जाती है, ठीक है। चलो ग्रास की बात करें, और आपको पता है घास तो प्रोड्यूसर होता है, तो बी का वन। तो आप देखो इसमें भी ए का फोर है, इसमें भी ए का फोर है, बी का वन है, बी का वन है, तो ये तो आगे वाला भी पता होना चाहिए, ये खेल गया गेम, ठीक है, क्वेश्चन। तो आगे बात करते हैं, फ्रॉग और हाक में पूछा है कौन सा प्राइमरी है और कौन सा सेकेंडरी है। तो आपको सीधा सा पता है इसमें तो फ्रॉग प्राइमरी कार्निवोर्स है और इसको हॉक क्या है, सेकेंडरी कार्निवोर्स है। तो फ्रॉग क्या हो गया, फ्रॉग ये हो गया सी और डी हो गया टू, ये देख लो, तो ये आ गया इसका राइट आंसर फोर हो गया, ठीक है। बहुत बेसिक सी बात है, ये तो आप गलत नहीं करके आओगे, आप बहुत समझदार हो, ठीक है। चलो मन को रिलैक्स करके शांति से क्वेश्चन सुनने हैं। आगे बात करते हैं, following are the example of persistent organic pollutant. Persistent एक तरह से परमानेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते हैं, परसिस्टेंट है वो बहुत लंबे टाइम सर्वाइव करते हैं, एकदम एक तरह से परमानेंट ही हो जाते हैं। तो नीचे पूछा हुआ है कौन कौन से हैं जो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट के एग्जाम्पल है। डाइऑक्सिन तो है ही, आपको पता है, और फ्यूरांस भी है, ये आपको पता है जब पॉलीथीन को जब इंसिनरेट करते हैं, बर्न करते हैं तब निकलता है, और कार्सिनोजेनिक होते हैं, ये बहुत ही खतरनाक होता है, इंसिनरेशन के प्रोसेस में भी निकलते हैं, ये बहुत खतरनाक होता है। तो डाइऑक्सिन परमानेंट है, फ्यूरांस परमानेंट है। वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड, ये खुद ही कह रहा है वोलेटाइल है, यानी कि परमानेंट नहीं है, तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं।
पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल पीसीबीज भी होते हैं भाई, ये भी परमानेंट होते हैं। और ऑर्गेनोक्लोरिन जो पेस्टिसाइड्स होते हैं जिसमें ऑर्गेनोक्लोरिन है, देखना ये भी परमानेंट ही होते हैं। तो क्या क्या ऑप्शन चला जाएगा, सिर्फ आपके पास एक ऑप्शन शामिल नहीं होगा और वो नहीं होगा बी, यानी कि A C D E, A C D E is the right answer, A C D E is the right answer. ये बी ऐसे काट दिया करो कि बी वाला तो होना ही नहीं है, ठीक है। तो इन दो में कंफ्यूजन था तो A C D E only हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन सॉइल से लिया हुआ है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहा है isomorphous substitution is the source of constant charge on soil silicate clays. ये आइसोमॉर्फस सब्स्टिट्यूशंस क्या कहता है, जिसमें क्या कहते हैं जब मिनरल्स वगैरह बनते हैं ना सॉइल में, तो ये एक दूसरे चार्ज हैं वो आपस में क्या करते हैं, सब्स्टिट्यूट करते हैं, ठीक है ना। और उनकी जो स्ट्रक्चर होती है टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल सीट्स हैं, उनको वो एक दूसरे को रिप्लेस करते हैं, जिससे मिनरल्स वगैरह बनते हैं सॉइल में। तो ये कह रहा है isomorphous substitution is the source of constant charge on soil silicate clays. ये बात ठीक है बिल्कुल, यही तो है, क्योंकि ये आइसोमॉर्फस सब्स्टिट्यूशन ही होता है। इसको मैंने नोट लगा के नीचे लिख भी दिया है कि वास्तव में एग्जैक्टली होता क्या है ये, तो आप नोट भी कर लेना। ये बात बिल्कुल सिंपल है, सही बात है। तो दूसरा कह रहा है रीजन क्या है इसका कि cation of comparable size substitute each other in respective tetrahedral and octahedral sheet. ये स्ट्रक्चर होती है और इसी सीट, इसी स्ट्रक्चर में एक दूसरे को रिप्लेस करते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है, इसका रीजन भी बिल्कुल ठीक है, इसीलिए ये सब्स्टिट्यूशन आइसोमॉर्फिज्म होता है। तो both A and R is true and R is the correct explanation of A, इसका ये चला जाएगा। अगर इसकी कुछ बातें करें, आपको टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल सीट्स दिखा दे देते हैं, जिससे और ज़्यादा आपको लगे कि क्लियर हो जाएगा। जैसे क्लियर आपको हो गया होगा। चलो बात करते हैं। नोट की the process of replacing one structural cation for another of similar size is referred to as isomorphous substitution. Iso मतलब सेम, मॉर्फस मतलब आकार की, सेम साइज का सब्स्टिट्यूशन होना, इसको बोलते हैं आइसोमॉर्फस सब्स्टिट्यूशन। और जो मैं बात कर रहा हूँ टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रन की, ये स्ट्रक्चर होती है, ये सीट्स होती हैं जो रिप्लेस होती हैं, ठीक है। कुछ समझ में आया? चलो वेरी गुड। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है consider the following statement regarding the phyto remediation contaminated site. Phyto remediation मतलब प्लांट की हेल्प से पोल्यूटेंट को कम करना by the help of plants, ठीक है, फाइटो रेमिडिएशन, ठीक है ना। तो चलो बात करते हैं। ये कहता है, फर्स्ट ऑप्शन कहता है कि natural ability of certain plant species are utilise to remove और स्टेबलाइज टॉक्सिक मेटल। ये बात ठीक है, ये नेचुरल एबिलिटी है कुछ निश्चित प्लांट्स की जो कुछ जो टॉक्सिक सब्सटेंस या मेटल होते हैं उनको रिमूव कर देते हैं या स्टेबलाइज कर देते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है।
एक नेचुरल स्पीसीज, एक टर्म जिसको टर्म दी जाती है hyper accumulator, can absorb 50 to 100 times larger amount of metal compare to most ordinary plant. कुछ एक नेचुरल स्पीसीज है जिनको हाइपर एक्यूमुलेटर कहते हैं। हाइपर नाम ही कह रहा है कि वो बड़ी संख्या में एक्यूमुलेट करेंगे, इसलिए हाइपर एक्यूमुलेटर हैं। और वो जो ऑर्डिनरी स्पीसीज होती हैं उनसे ज़्यादा 50 से 100 गुना ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं। और ये बात बिल्कुल ठीक है, ये बात ध्यान है, और नाम ही कह रहा है ना हाइपर, ठीक है ना, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सी क्या कह रहा है, the best candidate for removal by phytoremediation are arsenic and cadmium. ना ना ना, उसमें तो हाइपर में तो निकल वगैरह होता है, ये नहीं होगा, नहीं ये तो बहुत खतरनाक, ये नहीं है। The harvested hyper accumulated plant can be recycled in agriculture, नहीं, रिसाइकल्ड इन एग्रीकल्चर नहीं हो सकता। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए और B is the right answer. ठीक है, समझ में आ गई, चलो वेरी गुड, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इसको ध्यान रखना, कहीं भी दोबारा भी रिपीट हो सकता है और कहीं पूछा भी जा सकता है। तो ये थोड़ा सा हमने देख लिया है इन क्वेश्चन में क्या होता है कि फाइटो रेमेडिएशन में बहुत सारी यूज होती हैं टर्म्स, जैसे phyto volatilization, phyto stabilization, phyto extraction, phyto degradation, phyto rhizofiltration, dendro remediation, hydraulic control और फाइटो ट्रांसफॉर्मेशन। ये फाइटो रेमेडिएशन के ही अंदर आती है, ये टेक्निक्स हैं सारी, ये ध्यान रखना है। कई बार किसी टर्म से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप थोड़ा फैमिलियर हो गए कि ये ये टर्म्स होती हैं, ठीक है ना। और उसके बाद में जो हाइपर एक्यूमुलेटर की बात करी थी उसके बारे में मैं एक नोट लगा दिया है, आप ध्यान रखना। जो हाइपर एक्यूमुलेटर है वो रेयर प्लांट है, they take up toxic element and accumulate then in above ground biomass at level of approximately 100 और मोर टाइम, ठीक है ना, इतना ज़्यादा पावर होती है इनमें, ठीक है। चलो वेरी गुड, आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिल्कुल ये तो याद होना चाहिए। ये कह रहा है according to the national ambient air quality standard N A A Q S the annual limit, ये आपको टेबल याद होनी चाहिए, इस टेबल से कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं। पी एम टेन और पी एम टू पॉइंट फाइव की इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में कंसंट्रेशन पूछी है कितनी की गई है एन ए ए क्यू एस द्वारा, ठीक है ना, जो ये की गई है ध्यान रखना। जो पी एम टेन की तो की गई है सिक्सटी एनुअली और पी एम टू पॉइंट फाइव की की गई है फोर्टी, तो सिक्सटी और फोर्टी ये डाटा याद रखना। और खासकर पी एम टू पॉइंट फाइव को भी अकेला भी बहुत बार पूछ लेते हैं, एस ओ टू भी पूछते हैं, एन ओ टू के बारे में भी पूछते हैं। ये टेबल आपको पूरी याद होनी चाहिए, समझ रहे हो, पोल्यूशन वाले चैप्टर में बहुत अच्छे से ध्यान से करना है इसको। आगे ये क्वेश्चन कह रहा है, ये हम एटमॉस्फेयर की स्टेबिलिटी और लैप्स रेट के बारे में बड़ा अच्छे से किया हुआ है, इसको ध्यान आ रहा है कि आपको मैच करना है। ये कह रहा है एब्सोल्यूट स्टेबल किसको कहेंगे, तो एब्सोल्यूट स्टेबल क्या होता है या, और एब्सोल्यूट अनस्टेबल क्या होगा और कंडीशनली स्टेबल क्या होगा। तो अगर आपको कुछ भी इसमें कंफ्यूजन होना तो एक काम याद रखना, कंडीशनली स्टेबल हमेशा ये वाली चीज़ होती है। देखो कंडीशन है ना, ग्रेटर देन लेस देन ये है, अगर इनमें दो में आपको एब्सोल्यूट स्टेबल और एब्सोल्यूट अनस्टेबल में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है मैच करने में। वैसे तो आपको कंसेप्ट याद है कि ऊपर तक मूव करता रहता है, चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा, तो वो क्या होगा, स्टेबल होगा और अनस्टेबल होगा, और जो नीचे आने की कोशिश करता है वो क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इन मैच करने में प्रॉब्लम आए तो इसको देखो, कंडीशनली अनस्टेबल में ये जो कंडीशन दी हुई है ग्रेटर देन लेस देन तीनों दिए हो, और ड्राई में क्या होगा, इक्वल होगा, ये लो, ठीक है। यानी कि आपको डी का वन मिल जाए और सी का फोर मिल जाए। मैं आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, अगर ऐसा कुछ दिया हुआ है उसमें तो देखते हैं क्या दिया, क्या मैच करा अपन ने, डी का वन करा है, एक बार दोबारा देख लेते हैं हमने क्या मैच किया है। ड्राई न्यूट्रल को डी का हमने वन किया है और सी का हमने फोर किया है, सी का हमने फोर किया है और डी का वन। चलो सी का फोर, सी का फोर और डी का वन, सी का फोर और डी का वन। वो वो जानता है, वो जानता है कि भाई ये ऐसे खेलेंगे, देख लो आप ऐसे नहीं कर सकते। अब आपको अनस्टेबल और स्टेबल में भी पता होना चाहिए। देखिए आपने कितनी ज़बरदस्त बात खेल दी है, ठीक है ना। तो अब चलो, अब आपको याद रखना पड़ेगा एब्सोल्यूट स्टेबल कब होगा। एब्सोल्यूट स्टेबल कब होगा, जब जो ड्राई एडियाबैटिक लैप्स रेट है, ठीक है, वो क्या हो, अप हो, ठीक है। ड्राई एडियाबैटिक लैप्स है अप हो, ठीक है, तो क्या ज़्यादा हो किससे, इन्वायरमेंटल लैप्स रेट से, तब क्या होगा, एब्सोल्यूट स्टेबल होगा। यानी कि ए का हमारे पास दो आ गया, ए का हमारे पास क्या आ गया, दो। चलो फिर ए का दो देख लेते हैं, ए का दो, ए का दो, ये ए का दो, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आ गया, टू आ गया। तो राइट आंसर इसका क्या आ गया, टू। तो ये देखो, ये चीज़ भी आपको याद होना बहुत ज़रूरी थी, मेरी बात समझ रहे हो। तो ये आप प्लीज़ इसको ना एक पेज पे लिख लो, ये कंफ्यूजिंग हो जाती है, मुझे लगता है कई बार हो जाती है, कंसेप्ट क्लियर होता है तो कंफ्यूजन भी कई बार हो सकता है, तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखना। तो 35 का जो हमारा नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर हमारा टू आ गया। एब्सोल्युटली अनस्टेबल की कंडीशन क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी। ये चीज़ें हमने बहुत अच्छे से करी है, अगर आपको ध्यान हो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है ना। बहुत अच्छे से की हुई है और इस कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझा हुआ है और बहुत बार हर एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। ध्यान रखना प्लीज़, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जिसको मैंने बहुत आराम से करवाया है क्वेश्चन को कि कहीं ट्रिक में फंस जाए, कहाँ आप कंफ्यूजन हो, लेकिन इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन बनाया गया था वो भी बहुत खतरनाक बनाया गया था। वो आपको एब्सोल्यूट स्टेबल और अनस्टेबल के बारे में पूछना चाह रहा था कि आपको पता है कि नहीं है, तो ठीक है ना। तो आप याद रखना इन्वायरमेंटल लैप्स रेट और जो आ, जो इन्वायरमेंटल लैप्स रेट किससे बड़ा होना चाहिए और किससे छोटा होना चाहिए, ये बात याद रखना, ठीक है ना। एडियाबैटिक से बड़ा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, ये अगर आप लिख के रख लोगे तो आपको बहुत सहूलियत होएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
One Dobson unit represents the ozone layer of thickness. एक डॉब्सन यूनिट है वो कितनी थिकनेस को आपको, वैसे डॉब्सन यूनिट बोल तो दिया लेकिन आप उसको सेंटीमीटर मिलीमीटर में कितना कहोगे ये पूछा गया है। तो याद रखना जो एक डॉब्सन यूनिट होता है वो one hundred of a millimetre होता है, ये ध्यान रखना। एक मिलीमीटर का सौवां हिस्सा, वन हंड्रेड ऑफ ए मिलीमीटर, ये ध्यान रखना। छत्तीस का क्वेश्चन क्या आएगा, तीन आएगा, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। इसको मैंने नोट लगा के भी रख दिया है। One Dobson unit is the number of molecule of ozone that we require to create a layer of pure ozone zero point zero one millimeter. तो zero point zero one millimetre है तो ये हटाएंगे तो ये सौ आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक का सौवां हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। यही तो क्वेश्चन था डॉब्सन यूनिट का। चलो, hyper thermophilic micro organism prefer temperature in excess of. Hyper thermophilic जिसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा सहन कर सकें, तो याद रखना इसमें 80 डिग्री सेल्सियस आएगा, ठीक है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है और सीधा सा आंसर होता है। आगे क्वेश्चन क्या है, 38 नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, बहुत अच्छा है क्वेश्चन है इसको और बहुत सिंपल है, इसमें कहीं कुछ करना ही नहीं है। देखना, a sample of air has a relative humidity of 60%। एक एयर का सैंपल है उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी 60% है, ये बोला गया है, ठीक है। चलो, given that the saturated vapour pressure of water is 2260 pascal, ये कह रहा है कि सैचुरेटेड वेपर प्रेशर है किसी भी वाटर का, saturated vapour pressure of water है वो है 2260। सैचुरेटेड का मतलब जहां पे 100% वाटर है उसका प्रेशर कितना है, 2260 है, ठीक है। Calculate the vapour pressure of the air at 20 degree Celsius. तो ये पूछ कह रहा है कि जो आपने एयर सैंपल लिया हुआ है जिसकी ह्यूमिडिटी 60% है, आप उसका वेपर प्रेशर कैलकुलेट करिए, ठीक है। तो हमें क्या दे रखा है, saturated vapour pressure of water. Saturated का मतलब जहां पे 100% है, तो 100% है अगर वाटर, तो उसका जो वेपर प्रेशर है वो कितना है, 2260 है, ठीक है ना। अगर 100% है तो कितना है, 2260 है। और हमें पूछा किसका है, जिसकी ह्यूमिडिटी कितनी है, relative humidity 60%। It means इसमें, इस सैंपल में 60% वाटर है, मेरी बात समझ रहे हो, 60% है तो उसका वेपर प्रेशर पूछा है, सीधा सा निकल जाएगा। 100 है तो उसका प्रेशर है 2260 पास्कल, एक होगा तो कितना होगा, 2260 बटे 100 हो जाएगा। और हमें कितना दिया हुआ है, 60 है, तो 60 है तो कितना हो जाएगा, 2260 बटे 100 इंटू सिक्सटी। तो लो इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, 216 को 6 से इंटू कर दो, कितना आ गया, छः छिके छत्तीस। वैसे छः इसी के लास्ट में है, आगे करने की जरूरी नहीं है। छः छिके छत्तीस आ रहा है, छः आ रहा है लास्ट में, छः इसी में है, लेकिन फिर भी कर लो। छः छिके छत्तीस का छः असल तीन, छः दूनी बारह, और तीन पंद्रह का पाँच एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, तेरह सौ छप्पन पास्कल। हाँ क्या, बिल्कुल सिंपल था ना, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है, समझ में आ गई। चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है EIA का। Which one of the category of development project doesn't require an environment impact assessment, यानी कि किस तरह के, आपको पता है प्रोजेक्ट को डिवाइड किया होता है कैटेगरी में, ए कैटेगरी में, फिर बी में, फिर ए बी को बी वन और बी टू में, आपको ध्यान है ना, ठीक है, कौन सा सेंट्रल गवर्नमेंट में होगा, कौन सा स्टेट, ये सब आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आप इसमें ये पूछा है किस में EIA की जरूरत नहीं होती है, तो ध्यान रखना जो बी टू प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें नहीं होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना, इसमें हमने बहुत अच्छे से बातें करी है, थोड़ा अच्छे से ध्यान रखना, बी टू प्रोजेक्ट्स में नहीं होती है। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, consider the following statement regarding the solubility of gases in water. Solubility, solubility of gases in water, ठीक है, इसके बारे में पूछा है। चलो बात करते हैं। The concentration of a dissolved gas in water is proportional to its partial pressure in the air. ये तो सही बात है, ये तो लॉ भी पढ़ते हैं हेनरी का, ये यही तो कहता है कि जितना पार्शियल प्रेशर होगा उतना ही ज़्यादा उसकी कंसंट्रेशन होगी, तो सही बात है। The concentration of dissolved oxygen, dissolved gas is in water is proportional to its partial pressure in the air, ये बात तो बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा, the solubility of a gas in water remain unaffected as other dissolved material in it increase. ये कैसे हो सकता है? ये कह रहा है किसी भी गैस की वाटर में जो सोल्यूबिलिटी है वो अनअफेक्टेड रहेगी, अप्रभावित रहेगी अगर उसमें कोई अदर डिजोल्व मटेरियल मिला दें या बढ़ा दें तो। ऐसे कैसे है, अदर मिलाओगे तो बढ़ घट सकती है, ये तो गलत है, अनअफेक्टेड नहीं होगी, अफेक्ट होगी, ये गलत हो गया। The solubility of a gas increase as a temperature increase, नहीं नहीं, जब किसी भी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो सोल्यूबिलिटी हमेशा क्या होती है, डिक्रीज होती है। सोल्यूबिलिटी गैस की क्या होती है, डिक्रीज होती है अगर टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो इसमें तो नहीं, ये भी गलत है, ठीक है। आगे, the solubility of gas in water govern by Henry's law, ये तो बात ठीक है, हेनरी का ही लॉ है, तो ए और D is the right answer. समझ में आया, ए और D is the right answer, ठीक है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बेसिक सा ही क्वेश्चन था, ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं, देखो आपको टेंशन नहीं लेनी, आप बेस क्लियर नहीं करते, दिक्कत तो वहीं आ जाती है ना सबसे बड़ी, बहुत ज़्यादा सोच लेते हैं, मैच करना है। एक डेज का भी क्वेश्चन आता है, बहुत सिंपल सी बात है, इन्वायरमेंटल के डेज दिए हुए हैं, उधर डेट है, वर्ल्ड ओजोन डे, आपको सबको पता है ये 16 सितंबर को होता है। और इस क्वेश्चन को देखना आप मैच करने हैं, ए का वन, ए का वन सिर्फ एक कोई इसी में है, ये लो एक ही याद है तो भी हो गया, तो बड़ा कंफ्यूजन की कोई बात ही नहीं है, ठीक है ना। अरे समझ में आ गई ना, ए का वन हो गया, बी का क्या हो गया, थ्री हो गया। वर्ल्ड हैबिटेट डे ये लो अक्टूबर, वर्ल्ड फॉरेस्ट डे इक्कीस मार्च, वर्ल्ड वाटर डे बाईस मार्च, ठीक है, बिल्कुल सिंपल था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कोवेरियंस, सीधा सा बात है, स्टैटिस्टिक्स से क्वेश्चन आ रहा है। Covariance between two variable X and Y determine whether the correlation between them is negative और पॉजिटिव। कह रहा है covariance between two variable X and Y, दो वेरिएबल है, उसके बीच जो कोवेरियंस डिटरमाइन करता है कि इनका जो कोरिलेशन है वो नेगेटिव है या पॉजिटिव। ये बात ठीक है क्योंकि ये कोवेरियंस की बात कर रहा है, वेरिएंस की बात नहीं कर रहा, तो ये बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है, कि covariance between two variable X and Y determine whether the correlation between them is positive और नेगेटिव, ये बात बिल्कुल ठीक है। आगे कह रहा है the product of the standard deviation of two variables X and Y can be both positive और नेगेटिव। ऐसे प्रोडक्ट किसी भी स्टैंडर्ड डेविएशन का प्रोडक्ट कभी भी नेगेटिव नहीं होगा भाई, या तो पॉजिटिव होगा या जीरो हो सकता है, नेगेटिव कभी भी नहीं होगा। तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। तो स्टेटमेंट वन ठीक है और स्टेटमेंट टू क्या है, गलत है। ये स्टेटिस्टिक्स का क्वेश्चन है, ये लो, ठीक है, समझ में आ गया। चलो वेरी गुड। मैं आपको फिर बता देता हूँ कि ये जो भी क्वेश्चन है इनकी मैं पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे डाल दूंगा, टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर लेना, और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इससे पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि UGC NET का जो PAPER 1 है कंपलसरी पेपर है, उसकी रजिस्ट्रेशन ओपन है, अगर आप विलिंग है तो करवा लें। और PAPER 2 का भी रजिस्ट्रेशन जो ENVIRONMENTAL SCIENCE है उसके भी रजिस्ट्रेशन ओपन है, अगर विलिंग है तो करवा सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The transitional zone ecotone between fresh water and terrestrial ecosystem are known as. इसको सीधा सा याद ही करना है, राइपेरियन जोन बोला जाता है, ठीक है, इसमें तो कोई कंसेप्ट नहीं, आपको याद करना है, ठीक है। Next question, Lesley's matrix population model, ठीक है, जो पॉपुलेशन मॉडल है जो एज डिपेंडेंट होता है, सारी बातें होता है उसमें, ठीक है। Lesley's matrix population model is a discrete and age independent नहीं, एज डिपेंडेंट मॉडल होता है ये, तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। द फर्स्ट रो, अब मैट्रिक्स है तो ठीक है ना, इसमें याद रखना जो लेस्लीज मैट्रिक्स है ना, इसमें रो और कॉलम्स होते हैं, मैट्रिक्स है तो जितने रो होते हैं उतने ही कॉलम्स होती है। जो फर्स्ट रो होती है इसकी, ठीक है ना, ये हमेशा फर्टिलिटी को रिप्रेजेंट करती है इसकी, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। तो सेकंड क्या कह रहा है, the first row of Leslie projection matrix represent fertility, ये बात ठीक है। तो स्टेटमेंट वन है वो क्या है, इनकरेक्ट है, और स्टेटमेंट टू है वो करेक्ट है, तो फोर्थ आंसर इज राइट, ठीक है। ये पॉपुलेशन से क्वेश्चन है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन किससे है? अच्छा, ये ओजोन वगैरह वाले सी-, सी-, सीधा वहाँ से उठा लिया, असर्शन रीजनिंग का है। Hydrofluorocarbon and hydrochlorofluorocarbon are used as a substitute compound of chlorofluorocarbon. ये, ये तो आपको पता ही है कि सी एफ सी को बंद करके एज ए सब्सटीट्यूट इनको यूज़ करने की बात है, ये बात ठीक है। क्यों किया गया है, इसका रीज़न क्या है कि जो एच सी एफ्स हैं और एच एफ सीज हैं, आ, वो quite susceptible reaction with O H radical in the troposphere, कि वो ओ एच रेडिकल के साथ रिएक्शन करते हैं तो ऊपर नहीं जाएंगे और ओजोन को डिप्लीट नहीं करेंगे, इसीलिए इनको एज ए सब्सटीट्यूट यूज़ करते हैं। सही बात है, ये सही रीज़न है। तो ए भी ठीक है, आर भी ठीक है, ठीक है, और आर सही इसका रीजन है, तो ये चला जाएगा। समझ में आ रही है बात? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। Next question, what is the maximum period valid for granting environment clearance for mining project? जो भी माइनिंग प्रोजेक्ट होते हैं उनके लिए जो इन्वायरमेंट क्लियरेंस दी जाती है वो कितने टाइम तक वैलिड है? तो याद रखना 30 साल तक वैलिड होती है, ये 30 ईयर्स तक वैलिड होती है, ठीक है। ये तो याद रखनी है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, ये तो आपको खुद को भी कुछ याद करना पड़ेगा, ठीक है। खुद भी बहुत कुछ काम करना पड़ता है साथ साथ, टीचर के साथ साथ स्टूडेंट की भी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है, कि सारा काम वो खुद और भी देखे। चलो स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, hazardous material such as lead, mercury and hexavalent chromium in one form or other are present in electronic waste. ठीक है, ये इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में मिलते हैं, आपको पता है, लेड, मरकरी वगैरह ये सब, ये तो आपको पता ही है। Land filling of electronic waste is the best operation from the environment view point. नहीं यार, इनकी लैंड फिलिंग कर दोगे अगर इन इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट की, तो जो हैवी मेटल है वो नीचे जाएंगे और ग्राउंड वाटर को कंटेमिनेट कर देंगे, तो, तो बहुत बुरा हो जाएगा, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो statement 1 is correct, statement 2 is incorrect. Statement 1 is correct and but statement 2 is false, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, Which of the following are the dominant product of anaerobic digestion of municipal solid waste? Municipal solid waste के एनारोबिक डाइजेशन से तो मीथेन तो पक्का होगा, मीथेन के साथ कार्बन डाइऑक्साइड होगी, तो ये निकलता है, ठीक है, ये तो आप बहुत जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 number question, Which of the following is short lived species in the atmosphere? सबसे ज़्यादा OH रेडिकल है इसमें, जो बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव और बहुत कम टाइम तक रहता है, शॉर्ट लिव्ड होता है, तो ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मैच करना है, ठीक है। इधर कुछ एयर पोल्यूशन की बात की गई है और इधर कंट्रोल टेक्निक्स या इक्विपमेंट दिए हुए हैं। तो एज जैसे पी एम 2.5 है, इसके लिए क्या यूज होगा, तो याद रखना ये कंट्रोल टेक्निक या इक्विपमेंट के रूप में इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर यूज होता है पी एम 2.5 का। तो ए का तो 2 है, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर यूज होते हैं।
A P M two point five का। चलो ए का टू मैच करके देखते हैं, ए का टू देखो ये काम कर गया ना, यहाँ पे ए का टू सिर्फ इसी में है, ये लो ए का टू है, बी का फोर है, सी का वन है, बी का फोर कर देते हैं। एस ओ टू क्या है, स्क्रबर, ठीक है, और सी का नॉक्स सिलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन, और कोर्स पार्टिकुलेट मैटर है वो साइक्लोन कलेक्टर। ये प्लीज़ आप एक काम करना, आप एक पेज पे ये सारी चीज़ लिख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सीधा मैच करने का आ जाता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, तो इनमें ये नहीं कह रहा मैं बहुत सारी चीज़ें इसमें पढ़ने की ज़रूरत है, आप इनको बस इतना ही लिख लो, आपसे रिक्वेस्ट है, लिख लोगे ना, लिख लोगे कि नहीं लिखोगे? ये लिखना बहुत ज़रूरी है और आपको भी खुद भी प्रयास करना पड़ेगा। सारी चीज़ है ना आप टीचर पे नहीं थोप सकते हैं ना कि हर चीज़ आपको ये कहे कि टीचर पे ही सारी चीज़ वो, अरे खुद मरे बिना सबक नहीं मिलता है, हमें खुद को भी क्या करना है, बहुत अच्छे से काम करना है, ठीक है। आप तो जानते हो जब तक हम हार्डवर्क खुद नहीं करेंगे तो अकेले क्या कर सकते हैं, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो अच्छे से मन को रिलैक्स रखें, चित्त को शांत रखें और खुश रहने की कोशिश करें, सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी, ठीक है। आप अपने आप में पॉजिटिव रहोगे तो सब बहुत बढ़िया होगा, मेरी बात समझ रहे हो? कोई भी किसी भी तरह की नेगेटिविटी मन में ना लेके आए, ठीक है। आ, बहुत सा माहौल ऐसा आपको पता ही है कि क्या सिचुएशंस हैं इसमें, आप अपने आप को प्लीज़ सेफ रखें, ठीक है। मास्क लगा के रखें, प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग रखें और बार बार हाथों को आप धोते रहें और बाहर ना ही जाएं, ठीक है, जब तक बहुत ज़रूरी अर्जेंट कुछ ना हो तब तक बाहर ना जाएं। और आप अपना ध्यान रख पाओगे तभी तो सोशली कि समाज का ध्यान रख पाओगे, घर का ध्यान रख पाओगे, सबका ध्यान रख पाओगे। तो सबसे पहले खुद का ध्यान रखना है और सेल्फ मोटिवेटेड रहना है। बहुत सी चीज़ें बेकार हुई है, बहुत सी चीज़ें ख़राब हुई है, बहुत सी लॉस हुआ है, ठीक है, लेकिन फिर भी हमें, हम कर क्या सकते हैं, हम एक अच्छी हिम्मत रख सकते हैं, हम अपने आप को खुश रखने की कोशिश कर सकते हैं, पॉजिटिव रख सकते हैं। और अब ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं, कंट्रीब्यूशन जितना हमसे हो पाए, जिस लेवल का हो पाए, जिस तरह का हो पाए, जैसा हो पाए वैसा हमें करना चाहिए। तो आप खुशी से अच्छे से पढ़ाई करें, मन को रिलैक्स रखें और चित्त को शांत रखें। और मैं आपको बता देता हूँ कि इन क्वेश्चंस की जो पीडीएफ फाइल है वो मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लें। और PAPER 1 जो कंपलसरी पेपर है UGC NET का, उसके रजिस्ट्रेशन ओपन है, अगर आप विलिंग हैं तो करवा सकते हैं। और PAPER 2 किसी का अगर ENVIRONMENTAL SCIENCE है तो उसके भी रजिस्ट्रेशन ओपन है, अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और कोई भी फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए जो व्हाट्सअप नंबर दिए गए हैं, इन व्हाट्सअप नंबर पर आप मैसेज करके कोई इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कैसे होगा, क्या होगा, किस तरह से प्रोसेसिंग है, वो सारी आप जानकारी ले सकते हैं। All the very best, thank you, thanks lot friends.